हेलो दोस्तों, आज की हमारी इस नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे क्या abide by का यूज करना। Abide by के पहले मैंने abide at और abide in का बताया है यूज कि वो सेंटेंसेस में कैसे यूज होते हैं। तो आपको यहाँ पर आई बटन दिख रहा होगा, इस पर आप क्लिक करिए और उसको जा करके देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए abide by को पढ़ते हैं। Abide by का हिंदी मीनिंग होता है पालन करना या फिर मानना। जब हम किसी की आज्ञा को, किसी की बातों को, किसी के रूल को, किसी के शर्तों को मानते हैं, उसका उसका पालन करते हैं, तो उस जगह पर हम क्या abide by का यूज करते हैं। वैसे तो आप ओबे लगा सकते हो, पर abide by यूज करो तो ज़्यादा बेहतर है, अच्छे लगेगा। ठीक है, तो चलिए इसको एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। तो हमारा पहला एग्जाम्पल होगा कि वह मेरे निर्णय का पालन करेगी, है ना। तो देखना, वह मेरे निर्णय का पालन करेगी, या फिर मैं करूँ कह दूँ कि वह मेरे निर्णय को या फिर मेरे निर्णय को मानेगी, है ना। तो बात दोनों एक ही है, समझना जैसा समझ पाओ। तो हम कहते हैं वह मेरे निर्णय का पालन करेगी। तो इसको ट्रांसलेट करेंगे तो इसका ट्रांसलेशन होगा क्या कि she will abide by my decision. अब देखना यहाँ पर पालन करने के लिए हमने क्या लगाया, abide by का यूज किया। ठीक है, इसी तरीके से सेंटेंसेस में हम abide by का यूज करते हैं। एक और एग्जाम्पल को देखते हैं। हमें अपने देश के नियमों को ज़रूर मानना चाहिए, है ना। तो हम कहेंगे क्या कि we must abide by our country's law, है ना। अब देखो यहाँ पर कि देश के नियमों का पालन करना चाहिए या फिर उसको मानना चाहिए, इसके लिए हमने क्या किया, abide by का यूज किया। And the next and the last example is Anup Mishra को अपने अध्यापक की बातों को मानना चाहिए। ठीक है, तो हम कहेंगे क्या कि Anup Mishra should abide by his teachers. तो अब यहाँ पे देखना कि बातों को मानना चाहिए या फिर पालन करना चाहिए, उसके लिए हमने क्या यूज किया, abide by को यूज किया। ठीक है, I hope you will understand. Uh, if you like my videos then please press the bell icon and don't forget to subscribe my channel if you are new on my channel. And thanks for watching, share to it. Okay, thanks, bye.